एक लेडी जीस भी सीटी में जाती है वहाँ के आदमियों के साथ उसका अफेर हो जाता है अब वो एक न्यू सीटी में है तो क्या हमारी में क्यारेक्टर मेग का हजबन उसे बच पाएगा उसके यहाँ आने के बीचे इरादे क्या थे यह हम आज के अमारे मूवी अगूड वोमन 2004 की एक रोमांट्रिक ड्रामा हॉल्योड मूवी में देखेंगे यह मूवी एक एसे ट्विस्ट के साथ आती है जिसे आप इमेजीन भी नहीं कर सकते हैं तो अन तक इस वीडियो को जरू देखेएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज से लाइक और कमें का अफेर था अज आरलेन को मिलने के लिए कोई आद्मी आ रहा था वर उसके पास तो नहीं आता अरलेन के पास कोई पैसे नहीं थे वेटर उसके पास आया और यह बात उसे समझ में आ стор infinitely बाहर जा रही थी तो अलग वीटर उसके लिए विल लेकर आया उससे पैसों की data कमी आरलेन को कोई भी फरक पढ़ने नहीं वाला था अगली जिन में हम उस अमीर आदमी रॉबर्ट और उसके वाइप मेक को देखते हैं यह दोनों शॉपिंग करने के लिए थे पर रॉबर्ट जरा बीजी हो जाता है तुने पहचानने वाली लेडी एक शॉप में मेक को लेकर यहाँ पर डारलेन नाम का आदमी मेक को फर्स टाइम देखता है और शो बहुत ही अच्छी लगी थी वो तुरूंद उसके पास आकर उसके साथ फ्लर्ट करने लग क्या कहता है कि मैं मेरी सिस्टर के लिए भी ग्लो लेना चाहता हूं तुमारे हाथ भी उसी की तरह है तो क क्या मेक लोग आपको पहना सकता हूं मैं किस बात के लिए मान की थोड़ी दरी में मेक के हजबन को लेकर वो लेडी फिर से वापस आती है उसने उसे कहा कि इसके साथ भी फ्लर्ट करना स्टार्ट मत कर दो एक्च्छल में डार्लीन हर एक लड़की के साथ फ्लर्ट करता थ वो मिडलेश था पर अब भी उसके शादी हुई नहीं थी डार्लीन का मानना है था कि अभी भी उस सचे प्यार को ढूंड रहा है रॉबर्ट और मेक अभी अभी सिटी में मूव हो रहे थे तो अलग-अलग जगा देख रहे थे उन्हें एक पैलेस पसना तो रॉबर्ट न एक रात पार्टी में मेक को अकिला देख टार्लीन उसके पास आ गया उसने उसे ड्रिंक के लिए पुछा तो मेक उसे मना कर दिया कहती कि मेरी फैमिले में कोई भी ड्रिंक नहीं करता वो अपने बचपन के बारे में बताने लग गए तो जब वो बहुत ही छोटी थी तब तो मुझे लगाई था कि तुम्हारी मदर वि बहुत ही प्यूटी फुल हो की इस तरीके का डार्लेन का फ्लरट करना मैं एक को अच्छा नहीं लगता डार्लेन ने का कि मैं सिर्फ तुम्हारा फ्रेंड बनना चाहता हो इन सब चीज़ों से मेरा कोई भी गलत मतलब नहीं ह मेकब अड़े अब पास आ रहा था तो उसके लिए किफ लेने के लिए रॉबर्ट एक जूलरी शॉप में आता है वहाँ पर अर्लिन भी थी वो रॉबर्ट से कहती है कि वाइफ के लिए कभी भी चूलरी पाई मत करना हूँ उसे लागे का यह शायद तुमारा किसी और के साथ अफेर चल रहा है और दूसरी लड़की को भी तुम चूलरी किफ्ट करते हो तुमें उसे कुछ स्पेशल देना चाहिए एक हैंड फैन उसे बहुत अच्छा लगा था तो उसे हो सजेस्ट करती है शौप कीपर ने रॉबर्ट से कहा कि मैं सेल नहीं करना चाहता और रॉबर्ट को इतना अच्छा लगा था तो बहुत ही जादा पैसे देखकर उसे पाई कर लेता है गर जाते हो एक रॉबर्ट ने अरॉबर्ट को अपनी काड़ी में लिफ्ट दे दी इस सारी चीज़े उनके फ्रेंड्स देख रहे थे उनने लगने लग गया कि शायद अरॉबर्ट में अफेर चल रहा है इस सब में डार्लीन भी था अपने बड़े गिफ्ट को लेकर में बहुत ही जादा एक्साइटेट थी एक दिन शॉपिंग करते हुए अरॉबर्ट से उसकी मुलाकात हुए अरॉबर्ट को ले जाने के लिए डार्लीन पहुच आता है अजानक से रॉबर्ट को अरॉबर्ट का कॉल आ किया गहता है तुम्हें इस तरीके से घर पर कॉल नहीं करना चाहिए वो अभी क्यावे उससे मिलना चाहती थी मेग और डार्लीन के साथ अपना लंच का प्रोग्राम उसे कैंसर करना पड़ता है उसने कहा कि तुम दोनों लंच के लिए चले जाओ आसपास घुमते हो डार्लीन ने रॉबर्ट की चेक दीखे उसमें आर्लीन के नाम पर उसने कुछ पैसे किये हुए थे इन चेक्स की वज़े से उनका अफिर कंफर्म हो जाता है इस सिटी के और एक अमेर आद में जिसका नाम था टपी उसके साथ भी आर्लीन का मिलना जुलना होने लग गया था एक दिन उनके फ्रेंज डिसकस करते हुए गया थे कि शायद आर्लीन और रॉबर्ट इन दोनों में चक्कर चल रहा है यह बात उसे बता देते हैं तपी ने कहा कि रॉबर्ट सिर्फ उसके इन्वेस्टमेंट देख रहा है उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है लंज क क्यों ने उनके अफिर के बारे में पता था थोड़ी दिर में रॉबर्ट कहता है कि में सिर्फ लंज के लिए गई है मैं लेट हो गया तो शायद उसे शक चला जाएगा वो आर्लीन को कुछ पैसे देख कर जाता है अर्लीन ने पुछा तुम दोनों मिले कैसे थे क्या तु में ने कहा कि तुम अपने आफिस में नहीं थे रॉबर्ट कहता है कि मेरे जाने के बाद तुम आई होगी इस तरीके से उसका जुट पकड़ने के बाद में को जरा बुरा लगता है नेक्सिन में सब लोग ओपेरा देखने के लिए गये गये थे अर्लीन और टपी को एक सा इन्वेस्टमेंट देखता हो इस तरीके का लोगों का देखना है आर्लेन को अच्छा नहीं लगता अब उसे में भी देखने लग गई थी तो यह बात उसे बहुत ही ज्यादा अनकमफरटेबल फील करा दिया उसने टपी से कहा कि हम दोनों को कहीं और जाना चाहिए तो ट हम सब को पता है कि वो किस तरीके से पैसे कमा दिया रॉबर्ट कहता है कि सिर्फ मैं मेरा जॉब कर रहा हूँ मैं का मूड अच्छा करने के लिए उसका बट्टे गिफों उसे पहले देता है मैं को बहुत ही पसंद आया आर्लेन टपी को अपने घर पर लेकर आई थी उसे है कि यह दोनों एक दुसरे को समझ बात है तो टपी ने कहा शायद मुझे तुमसे शादी करने चाहिए आर्लेन कहती कि मेरी कोई भी शादी ठीकी नहीं है स्लोली स्लोली प्यार कम होता जाता है और आप स्टक महसुस करते हो टपी ने कहा कि शायद तुम राइट परसन से क पीना छोड़ देता है जाते-जाते को कहिकर गया कि मैं बहुत ही अमीर हूं तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखूंगा अब नेक्स डे में की बड़े पार्टी थी डार्लिन उसके लिए बहुत एक्सपेंसियों गिफ लेकर आता है में ने कहा कि मैं एकसेप नहीं कर सकती लोगों को अगर पता चला तुने लगेगा कि हम दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो चल रहा है डार्लिन गयाता है कि मुझे इस सब चीजों से फरक नहीं पड़ता हम दोना एक दूसरे के बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स है अगर तुमें कवे भी किसी भी सहारे की लिखे है उसे भी लगने लग गया कि रॉबर्ट और आर्लिन की बीच में अफिर चल रहा है इस बात से बहुत ही ज़्यादा अफसेट हो जाती है अपने एक फ्रेंड को बात बता दिये तो फ्रेंड्स ने कहा कि आर्लिन उसी टाइक किया हर आदमी को फसा देती है मैं एक अलगी क्योंकि रॉबर्ट और आर्लिन की रिलेशन्शिप को लोग इस तरीके से चर्ज कर रहे हैं वो डार्लिन से बात करता है कहता है तुम्हें जितने पैसे चाहिए उतने पैसे देने के लिए मैं रेडियू हूँ पर तुम्हें अभी क्या भी सिटी को छोड़ कर जान नहीं है इसे एक बात को लेकर आर्लिन रॉबर्ट को ब्लैक मेल कर रही थी इसी वज़े से रॉबर्ट ने उसे बहुत सारे पैसे दिये थे एक्च्वल में उन दोनों की बीश में कुछ भी आफेर चल नहीं रहा एक आद में जिसका नामदा डम भी यह सब बात सुन लेता पर उसे पुछता है कि क्या तुम मेक की मदर हो आर्लिन ने कहा कि तुमने सपना देखा फिर से सो जाओ बाहर पार्टी चल रही थी पर मेक अंदर बहुत ही जादा अपसेट थी उसे तो लगता है कि आर्लिन और रॉबर्ट के वीश में आफेर है गुस्से में जिस तरीकी की ड्स पाइलिन की थी उसी टाइब की ड्रेश उसने पाए कर ली थी और उस सब्सके सामने आ जा दिया है रोवर्ड उसे लेकर जा रहा था पर उसे कहती जो में और आर्लिन के बारे में पता चल गया आज तुम मुझे कुछ भी बोलने कि जुरत मत करना पार्टी में बात जादा ब्यूटिफुल लग रही हो वो आरलेन को देखकर सप्राइस तो था और उसे कहता है कि टपी के पास उतने जादा पैसे नहीं है रॉबर्ट उससे जादा अमेर है तुमें उसकी साथ अफेर कंटिनू करना चाहिए मैं एक रॉबर्ट को छोड़ने से डरती है तो आरलेन बहुत ही ब्यूटिफुल है फ्रेंस ने कहा कि वो सिर्फ तुम्हारे पैसों के लिए तुम्हारे साथ है डवी ने कहा कि अगर वो ब्यूटिफुल नहीं होती तो में भी उसे कोई भी भाव नहीं देता उसे रिलेशन्शिप एक बिजनेस की तरह लगती है पर फि उसके पास आकर उसे किस्ट कर लेता है डिस्टा वोकर में एक बाहर आगे डारलेन ने कहा कि रॉबर्ट ने तुम पर चीट किया अब तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए वे तुमसे बहुत ही प्यार करता हो मेरी चिप में हम दुनिया की किसी भी कोने में जा सकते है र इसके बाद इसके लिए उमान जाती है रॉबर्ट आरलेन को पार्टी में देखकर और भी ज़्यादा गुस्दा हो गया था उसे और पैसे देता और जल्दी से जल्दी निकल जाने के लिए कहता है यारलेन ने कहा कि मैं डारिकली जाकर मेंक से बात कर सकती हूँ उससे चोड़ कर जा रही है मैं एक को ढूंदते रॉबर्ट भी उपर आ रहा था तो अर्लीन ने उसके रूम का दर्वाजा बन कर दिया रॉबर्ट को लगता है कि मैं गुस्सा है इसी वज़े से दर्वाजा खोलने रही उससे कहता है कि अर्लीन और मेरे बीच में कुछ भी नहीं है वो तो बहुत ही जादा बूड़ी है और दिखने भी इतने अच्छी नहीं है रॉबर्ट के जाने के बाद अर्लीन टबी के पास आई और उसे कहती कि रॉबर्ट को आज रात घर के बाहरी रखो टबी ने पूछा कि ऐसा क्यों अर्लीन कहती कि अगर तुम उसे शादी क जाना चाहिए हम दोनों की बीच में कुछ भी आफेर नहीं चल रहा है मैं उसके एक रिलेटिव हूँ और उसी वज़े से हूँ मुझे पैसे दे रहा था तुम्हारा अजवन तुमसे बहुत ही प्यार करता है मैं उस पर जादा बिलिव नहीं करती तो अर्लीन ने कहा कि अ रॉबर्ट और डार्लीन को लेकर वहाँ पर बोज गया यह सब मिलकर अर्लीन के बारे में बात करने लग गये वो फिर से टपी को समझाने की कोशिश कर रहे थे तपी कहता है कि मैं उससे बहुत ही प्यार करता हूँ और मैं अपना माइंड चेंज नहीं करने वाला यहाँ और एक आदमी को रॉबर्ट ने मेंग को जो हैंड फैन दिया था यह मिल जाता है रॉबर्ट कन्फ्यूस हो गया कि मेंग का फैन यहाँ पर आया कैसे अगर उसे पता चलता कि मेंग यहाँ पर है तो उसका मैरेज हमेशा के लिए टूट जाता अर्लीन उसे बचाने के टबी ने अर्लीन से प्रिक अप कर लिया है उसे इस बात के लिए बहुत ही बुरा लगता है आज लास्ट टाइम अर्लीन मेंग से मिलने के लिए आई हुई थी रॉबर्ट ने अर्लीन से बात कि कहा कि अगर तुम सचमुश में मेंग से प्यार करती तो इस तरीके से उसे जाती है अरलीन ने कहा कि जिस तरीके का मेरा मैरेश था उसमें मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था उसे यहाँ से जाने के लिए पर तब यह में इक बहुत क्या मैं रॉबर्ट को सब कुस सच सच बता दूँगी अरलीन कहती कि फ्लीज ऐसा कुछ भी मत करना तुम दोने ए अरलीन यहां से जाने लगके रॉबर्ट ने कहा कि तुमने उसे कुछ बताया क्यों नहीं अरलीन ने कहा कि मेग अपनी मदर को भगवान समान मानती है उसकी इस फेद को मैं डिश्ट्रा नहीं करना चाहती है जाते जाते रॉबर्ट ने जो भी पैसे अरलीन को दिये थे इस स तब को जोट बोला था उसका मैरेज बजाने के लिए उसने उसे हेल्प कर दी टपी अर्लीन के साथ बहुत ही खुश था और अर्लीन को भी पसंद आया था अब एक अलग कंट्री में जाकर फिर से अपनी लाइफ कंटीनू करेंगे इसे के साथ मूवी एंड हो जाती है अगर